Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो यहाँ पर कावेरी सीड के Q3 के नंबर्स आ चुके हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कंपनी ने क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे कैसा परफॉर्म किया है और आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में hit the bell icon. Let's begin. अब यहाँ पर रेवेन्यू अगर आप देखें तो वो 14% से गिरा है क्यू ऑन क्यू बेसिस पे। मतलब अगर आप पिछले क्वार्टर से कंपेयर करते हो तो ये क्वार्टर में 14% की गिरावट है रेवेन्यू के अंदर और इस क्वार्टर में कंपनी ने 126 करोड़ का रेवेन्यू किया है। उसी के सामने अगर आप नेट प्रॉफिट देखते हैं तो वो 741% से गिरा है और 7 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने किया है। तो क्वार्टरली वाइज यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू भी अच्छा खासा गिर रहा है और नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा गिर रहा है। क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए। अब यहाँ पर रेवेन्यू की बात करें तो वो 6% से गिर, I mean increase हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। मतलब अगर आप पिछले दिसंबर के क्वार्टर से ये दिसंबर का क्वार्टर कंपेयर करते हो तो यहाँ पर कंपनी ने 6% से इंक्रीज हुआ है रेवेन्यू। लेकिन अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें और सिर्फ 6% का इंक्रीमेंट, तो ये इतना ज़्यादा नहीं माना जाता, तो एक तरह से फ्लैट इंक्रीमेंट हुआ है। और उसी के सामने नेट प्रॉफिट देखते हो तो वो 23% से गिरा है। तो यहाँ पर कंपनी ने ईयरली बेसिस पे भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है और क्वार्टरली बेसिस पे भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। तो यहाँ पर कंपनी के बैड रिजल्ट्स आए हैं। अब यहाँ पर 5 ईयर हाई देखेंगे तो 816.65 रुपीज़ और करंटली 524 पे ट्रेड कर रहा है और 3.15% ऑलरेडी डाउन है। लेकिन जिस तरह से इसके रिजल्ट है तो ये शेयर आपको और भी नीचे जाता हुआ दिख सकता है। तो अगर आपने सोचा है इसमें निवेश करने का for short term purpose also, तो यहाँ पर आपको अभी अवॉइड करना चाहिए, निवेश नहीं करना चाहिए। I hope आपको कावेरी सीड के Q3 के नंबर समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.